दोस्तों, इस movie में अक्षय खन्ना एनएसजी ऑफिसर की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। अक्षय खन्ना इस फिल्म के साथ अपना पहला डिजिटल डेब्यू करने जा रहे हैं। यह फिल्म 2002 में गुजरात के अक्षरधाम मंदिर पर हुए आतंकवादी हमले के आसपास की घटनाओं को दर्शाएगी। यह घटना 24 सितंबर 2002 को हुई थी, जब दो सशस्त्र आतंकवादियों ने गांधीनगर के अक्षरधाम मंदिर पर हमला किया था, जिसमें राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जिसमें राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के एक कमांडो और गुजरात पुलिस के दो अधिकारी सहित 33 लोग मारे गए थे और 80 लोग घायल हो गए थे। अशरफ अली मोहम्मद फारूक और मुर्तजा हाफिज यासीन के रूप में पहचाने गए दो आतंकियों को एनएसजी कमांडो मार गिराते हैं। STATE OF SIEGE इस movie में आपको विवेक दहिया और गौतम रोडे भी नजर आएंगे। इस movie के निर्देशक हैं KEN GHOSH. 24 सितंबर 2002 गुजरात के AKSHARDham TEMPLE में दो आतंकवादी घुसते हैं जो स्क्रीनिंग को स्किप करके, क्योंकि वहाँ पे बीएपीएस के वॉलंटियर्स खड़े थे स्क्रीनिंग करने के लिए, तो उनको बॉयकॉट करने के लिए, उनसे बचने के लिए ये फेंस को नाक के अंदर जाते हैं और खुलेआम सब पे फायरिंग करते हैं। जितने भी पिलग्रिम्स वहाँ पे आए हुए होते हैं सब पे ये फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। वहाँ पे मौजूद जितने बीएपीएस वॉलंटियर्स होते हैं वे सभी तीर्थ यात्रियों को मंदिर के अंदर लेके जाते हैं और मंदिर का मेन गेट जो है अंदर से बंद कर देते हैं। ये जो दो टेररिस्ट अंदर घुसे होते हैं इनको ढूंढते हुए वो मेन गेट तक पहुंच जाते हैं। उसे खोलने की कोशिश करते हैं लेकिन गेट खुलता नहीं है क्योंकि वो लॉक रहता है। थक हार के ये वहां से बाहर आते हैं एग्जीबिशन हॉल की तरफ। वहां पे मल्टीमीडिया शो चल रहा होता है जहां पे काफी संख्या में दर्शक बैठे हुए थे देखने के लिए। वहां पे वो खुलेआम फायरिंग करना शुरू कर देते हैं, जिसमें कई बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, महिलाएं, अधिकतर लोग मारे जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था 33 लोग मारे जाते हैं और 80 लोग घायल हो जाते हैं इसमें। इसके अलावा एक, एक कमांडो मारे जाते हैं, दो पुलिस अधिकारी मारे जाते हैं। सीएम नरेंद्र मोदी कॉल करते हैं deputy prime minister L K Advani को, उनसे एनएसजी का हेल्प मांगते हैं। एनएसजी आती है दस बज के दस मिनट में और ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे एनएसजी अपना ऑपरेशन स्टार्ट करती है और सुबह होते होते 6:45 पे इन, इन दो आतंकवादियों को न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है। इसी घटना पे आधारित है अक्षय खन्ना की movie state of siege temple attack.
साल 2002 में गांधीनगर के अक्षरधाम मंदिर पर हमला हुआ था। हमले में 32 लोग मारे गए थे, जबकि 80 से ज्यादा घायल हुए थे। यासीन भट्ट ने आतंकी हमले में अहम रोल निभाया था। यासीन पीओके से हथियार लेकर पहले जम्मू कश्मीर पहुंचा। जम्मू कश्मीर से एक एम्बेसडर कार के जरिए बरेली पहुंचा। बरेली में हमले की योजना बनाई गई। हमले के बाद यासीन पीओके भाग गया था।
लेकिन कुछ दिनों पहले यासीन जम्मू कश्मीर लौट आया और एक लकड़ी की फैक्ट्री में काम कर रहा था। गुजरात एटीएस ने उसे वहीं से धर दबोचा।
अगर देखने जाइएगा तो हमारे हिस्ट्री में इतनी सारी स्टोरी, इतनी सारी रियल बेस्ड स्टोरीज हैं जिन पे आप movie बना सकते हैं, दिखा सकते हैं, इंटरेस्टिंग है काफ़ी। आपको वही घिसा PETA ये हिंदू मुस्लिम करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहो तो हमारे इतिहास से ही बहुत ही अच्छी अच्छी स्टोरी आपको मिल जाएगी। अगर आपको कुछ नहीं मिलता आप वही बना लो। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है रियल स्टोरी पे भी ना, जो उसमें मिलावट हो जाती है। जैसे सिकारा देख लीजिए, सिकारा movie बनी थी, उसके बाद राज़ी देख लीजिए, मिशन मंगल देख लीजिए, पीके देख लीजिए। ये सब movie में अगर आप जो हिंदू मुसलमान कॉन्सेप्ट घुसेड़ने लग जाते हैं और किसी दूसरे धर्म को एकदम क्या कहते हैं विक्टिम बना देते हैं और मेजोरिटी को दिखा देते हैं कि सबसे बुरा धर्म यही है, हिंदुओं को बुरा धर्म बना देते हैं। प्रॉब्लम वो है जो सच्चाई को इग्नोर करके और झूठी चीज़ों को जब फैलाने लग जाते हैं ना, प्रॉब्लम वहाँ पे आती है। सिकारा में देख लीजिए, वहाँ पे बताया गया था कि हम कश्मीरी पंडितों के बारे में सच्चाई दिखाएंगे, उनके दर्द को बयान करेंगे। और movie बनाने के बाद थिएटर में कश्मीरी पंडितों को बुलाया गया उनको देखने के लिए, लेकिन जो दिखाया गया, जब वो देखते हैं कि उनके उनके दर्द के बारे में कुछ भी ऐसा नहीं दिखाया गया, एक लव स्टोरी बस बना दी गई है, ये देख के उनके उनको दर्द ज़्यादा होता है।
बच्चे दिखा दिए हिंदू, लेकिन आपने मुस्लिम के बच्चे नहीं दिखाए। आपने रेडिकलिज्म नहीं दिखाया, आपने सच्चाई नहीं दिखाई। मेरा दिल बैठ गया ये movie देख के। मुझे रोना आ रहा है कि मैंने ऐसी घटिया, ऐसी घटिया movie देखी, इसमें जेनोसाइड नहीं दिखाया गया। मेरे मेरे माँ बाप, मेरे पूरी पूरी कौम मर गई इस्लामिक रेडिकलिज्म की वजह से। आपने एक स्लोगन नहीं दिखाया। आपने रेप, मर्डर जो हमारे साथ हुआ, हमारी त्रासदी नहीं दिखाई। और आप इन दो मुस्लिम बहुत अच्छी एक्टिंग करी, बहुत बढ़िया, लेकिन इसके बदले कश्मीरी पंडित या हिंदू भी हो सकते थे। ये पॉलिटिक्स क्यों करी आपने?
ताली बजा दीजिए। बहुत अच्छा
ये आपका कमर्शियलिज्म आपको मुबारक हो। As a Kashmiri Pandit I disown your movie, I disown it.
Very good, thank you, thank you.
ये तो सच्चाई को छोड़ के, सच्चाई से कितनी दूर है ये movie, जब ये पता चलता है कश्मीरी पंडितों को तो उनकी आंख से आंसू हो जाते हैं, क्योंकि कुछ भी उनके बारे में नहीं दिखाया गया है। जैसे ही आप पीके देख लीजिए, मिशन मंगल देख लीजिए, मिशन मंगल में भी हिंदू मुसलमान कॉन्सेप्ट घुसा दिया। साइंस फिक्शन movie, साइंस की movie हम लोग देख रहे हैं, movie में इनको हिंदू मुस्लिम करना है। पीके देख लीजिए, उसमें भी मेन विलन ही हिंदू ही है, आगे सब सही है, लेकिन पकड़ा किसको, हिंदू ही को ला के बैठा है इंटरव्यू करने के लिए। प्रॉब्लम ये होती है ना, जब इसमें मिलावट शुरू हो जाती है, जब इनका प्रोपेगेंडा इसमें घुसेड़ने लग जाती है ना, तो वो गंदा बना देती है उस movie को, जब वो घटियापन में उतर जाती है movie पे। लेकिन सबके बीच में आप ये देखिए, अच्छी movie बन रही है। अरे हाँ, लक्ष्मी बॉम्ब भी देख लीजिए, लक्ष्मी बम देख लीजिए, उसमें भी क्या किया गया है, उसमें भी हिंदू मुस्लिम घुसा दिया गया है। हर movie आप जो देखिए आ रही है उसमें हिंदू मुस्लिम कॉन्सेप्ट घुसाया जा रहा है और हमेशा दिखाया जाएगा कि हिंदू कैसे कम छोटी सोच का है। प्रॉब्लम ये होता है जब ये अपना प्रोपेगेंडा घुसाना शुरू कर देते हैं movie के अंदर। लेकिन इन्हीं की इन्हीं सब प्रोपेगेंडा के बीच में कुछ डायरेक्टर ऐसे भी हैं जो बहुत ही अच्छी movie निकालते हैं। जैसे कि आप देखिए तानाजी देख लीजिए, तानाजी काफ़ी बेहतरीन movie है। तो ये सब जो डायरेक्टर हैं ये थोड़ा सा आपको उम्मीद देते हैं कि सभी डायरेक्टर वैसे नहीं है, सभी प्रोपेगेंडा में शामिल नहीं है, कुछ लोग ही बस कुछ लोग मिले जुले हैं जो ये सब प्रोपेगेंडा में घुसे हुए हैं। उसी तरह हम उम्मीद करते हैं कि इस movie में सब कुछ सही दिखाया जाएगा, कोई प्रोपेगेंडा नहीं रहेगा, जो सच्चाई रहेगी उसी को दिखाया जाएगा विद इंफॉर्मेशन। इस उम्मीद के साथ इस वीडियो को हम ख़त्म करते हैं, क्योंकि trailer हमें बहुत अच्छा लगा है, trailer बहुत ही अच्छा बनाया गया है। उम्मीद करते हैं कि movie भी उतनी ही अच्छी बनी होगी या movie भी हमें उतनी ही अच्छी लगेगी। आपने अगर इस trailer को देखा है तो आपको कैसा लगा, इसे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद।